नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है MukeshSahuOnlineClasses पर। कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लगभग हर जो एग्जाम है, हर शिक्षक वर्ग का जो एग्जाम है उसमें कंप्यूटर से 10 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। तो उसके लिए आपके सामने महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन प्रस्तुत है। चलिए देखते हैं क्या क्या है इन प्रश्नों में। कंप्यूटर प्रिंटर को किस पोर्ट से जोड़ा जा सकता है? आज का हमारा टॉपिक है प्रिंटर। जो 10 प्रश्न बता रहा हूँ पूरा प्रिंटर से ही रिलेटेड है। प्रिंटर से आपके कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछा ही जाएगा इन 10 नंबर के प्रश्नों में। चलिए, कंप्यूटर प्रिंटर को किस पोर्ट से जोड़ा जा सकता है? Parallel port, USB port, serial port, 1 और 2 दोनों। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है पैरेलल पोर्ट और यूएसबी पोर्ट दोनों। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। पैरेलल भी जोड़ा जा सकता है और यूएसबी के थ्रू भी जोड़ा जा सकता है कंप्यूटर प्रिंटर को। तो यूएसबी जो यूएसबी पोर्ट होता है जिसमें जो आप सीधा लगाते हैं, और एक पीछे से भी पैरेलल पोर्ट होता है, वहाँ से भी प्रिंटर को कनेक्ट किया जा सकता है। लेकिन आजकल ज़्यादा चलन में जो है वो है यूएसबी पोर्ट, क्योंकि यूएसबी पोर्ट के माध्यम से मोबाइल्स को भी प्रिंटर से कनेक्ट किया जा सकता है, जबकि parallel port old version type का हो चुका है। माउस भी आजकल यूएसबी पोर्ट वाला ज़्यादा चलन में है, जबकि पैरेलल पोर्ट वाला माउस आजकल कम देखने को मिलता है। चलिए अगला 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 क्या है वो भी हम देख लेते हैं। निम्न में से किस प्रिंटर में किसी भी प्रकार के इंक का इस्तेमाल नहीं होता? क्या पूछा है, किसी भी प्रकार के इंक का इस्तेमाल नहीं होता। तो आज का हमारा जो वीडियो है पूरी तरह से प्रिंटर्स पर बेस्ड है, कंप्यूटर के प्रिंटर्स पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं जो आपके शिक्षक भर्ती एग्जाम में पूछा जाएगा, चाहे व्याख्याता का हो, चाहे शिक्षक, चाहे सहायक शिक्षक या प्रयोगशाला सहायक शिक्षक विज्ञान। तो चलिए देखते हैं। Thermal printer, laser printer, inkjet printer, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा है जिसमें इंक का इस्तेमाल नहीं किया जाता? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो इसमें जो है दोस्तों, लेजर प्रिंटर में इंक का इस्तेमाल किया जाता है, इंक जेट में भी किया जाता है, तो इनमें से कोई नहीं तो हो ही नहीं सकता। तो बच गया थर्मल प्रिंटर। थर्मल प्रिंटर में इंक का इस्तेमाल नहीं किया जाता, ठीक है, याद रख लीजिए इसको बस कि थर्मल प्रिंटर में इंक का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जबकि लेजर प्रिंटर में इंक का इस्तेमाल किया जाता है, भले ही वो पाउडर के तौर पर क्यों ना हो, इंक का इस्तेमाल होता है। इंक जेट में भी लिक्विड फार्मा में यूज होता है और थर्मल में इंक का इस्तेमाल नहीं होता। तो इतना हमको याद रखना है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से प्रिंटर में कैटरिज का उपयोग स्याही के लिए किया जाता है? मतलब कार्टेज, यहाँ पे कार्टेज जो हम बोलते हैं ना, वही जो इंकजेट प्रिंटर में आपने देखा होगा, उसमें स्याही डालकर उसको इंक प्रिंटर में फिट किया जाता है, वो होता है कार्टेज। ओके, तो thermal printer, inkjet printer, laser printer, dot matrix printer. तो इसमें प्रश्न है कि स्याही के लिए किया जाता है इसका उपयोग, तो मैंने पहले ही बोल दिया था इसका आंसर। तो इसका आंसर जो है वो है इंकजेट। इंकजेट में क्या है, कार्टेज का उपयोग किया जाता है जिसमें स्याही को फिलअप करके उसको वहाँ इंजेक्ट किया जाता है, लगा दिया जाता है खांचे में, ठीक है। तो इंकजेट इसका आंसर है। और थर्मल में तो उपयोग ही नहीं होता, और लेजर में पाउडर के रूप में उपयोग होता है, और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में ये इम्पैक्ट प्रिंटर है जिसमें हथौड़े का उपयोग होता है, जिसको हथौड़ा हम बोल सकते हैं, हथौड़ा नहीं होता, वो एक, एक तरह का यंत्र होता है जो उसमें प्रभाव छोड़ता है, मतलब दबाव देता है, झटका देता है, तब वो छपता जाता है, जैसे टाइपराइटर में होता है जो हथौड़े की तरफ उसमें पड़ते जाता है और प्रिंट होते जाता है, तो वो होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी उसी तरह से होता है टाइपराइटर की तरह ही। चलिए अगला हम देख लेते हैं क्या है। आप इसको शेयर ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें फेसबुक पर, ट्विटर पर, जहां भी आप शेयर करना चाहें, व्हाट्सएप पर कर सकते हैं। चलिए, निम्न में से कौन से प्रिंटर में रिबन का उपयोग किया जाता है? Daisy wheel printer, dot matrix printer, thermal printer, एक और दो दोनों। तो आज का प्रश्न पूरा प्रिंटर से ही रिलेटेड है, इसलिए आपको पूरा प्रिंटर से रिलेटेड प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। मैं टॉपिक वाइज आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा, रैंडम कोई भी नहीं दूंगा, आपका सिलेबस से उठा के ही आपको प्रश्न मैं बताऊंगा जो अक्सर पूछा जाता है और पूछा जा सकता है। तो निम्न में से कौन से प्रिंटर में रिबन का प्रयोग किया जाता है? Daisy wheel printer, dot matrix printer, thermal printer, एक और दो दोनों में। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो क्या है बताऊँ? डेजी व्हील प्रिंटर और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, इन दोनों में रिबन का उपयोग किया जाता है। उस पर दबाव पड़ता है रिबन पे, उस हथौड़े से, हथौड़ा बोल सकते हैं उसको, एक यंत्र होता है, उस पर प्रभाव डालता है, झटका मारता है, फिर वो रिबन के थ्रू छपते जाता है कागज़ पे। लेकिन थर्मल प्रिंटर में ना तो स्याही का उपयोग होता है और ना ही रिबन का। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? हमारा जो आंसर हो जाएगा एक और दो दोनों, मतलब डेजी व्हील प्रिंटर भी है और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी है, ठीक है। और ये दोनों प्रिंटर जो है वो इम्पैक्ट प्रिंटर के उदाहरण है, जबकि thermal printer non impact printer है, नॉन इम्पैक्ट याद रख लीजिए, नॉन इम्पैक्ट, इम्पैक्ट मतलब प्रभाव छोड़ना है ना, तो ये नॉन इम्पैक्ट है थर्मल प्रिंटर, और डेजी व्हील और डॉट मैट्रिक्स इम्पैक्ट प्रिंटर जिसमें रिबन और हेमर का उपयोग होता है। चलिए अगला हम देख लेते हैं, अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा प्रिंटर लाइन प्रिंटर का उदाहरण नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, यहाँ क्या पूछा है, प्रिंटर लाइन प्रिंटर नहीं है, नहीं को ध्यान दीजिए, जो नहीं है वो बताना है। मतलब कि तीन जो है वो लाइन प्रिंटर हैं और एक जो है वो लाइन प्रिंटर नहीं है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, देख लीजिए आप, drum printer, chain printer, band printer, dot matrix printer. तो बताइए इनमें से कौन सा है जो लाइन प्रिंटर नहीं है। क्वालिटी क्वेश्चन है, एकदम बेस्ट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर जो है वो है दोस्तों डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है वो लाइन प्रिंटर नहीं है, क्योंकि ये कैरेक्टर प्रिंटर है, character printer, character, character printer है ये। और ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर ये होता है आपका लाइन प्रिंटर। तो इस प्रश्न से आपको ये पता चल गया कि ड्रम, चैन और बैंड ये लाइन प्रिंटर के उदाहरण है, जबकि dot matrix printer line printer नहीं है, क्योंकि dot matrix printer character printer होता है। ये भी मैंने आपको बता दिया। चलिए अगला वीडियो देखते हैं। इसी प्रश्न से आपको इतना नॉलेज मिल गया। अब अगला प्रश्न देखते हैं, किस प्रिंटर का उपयोग डीटीपी में सर्वाधिक किया जाता है? डेस्कटॉप पब्लिशिंग में सर्वाधिक किया जाता है किस प्रिंटर का उपयोग? तो डीटीपी का मैंने मतलब भी बता दिया आपको, इसका मतलब होता है डेस्क टॉप पब्लिशिंग, ठीक है, आप समझ गए होंगे डेस्कटॉप पब्लिशिंग की बात कर रहा हूँ मैं। और किस प्रिंट का, प्रिंटर का उपयोग डीटीपी में सर्वाधिक किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं inkjet printer, thermal printer, laser printer, chain printer. तो सही आंसर क्या है? सही आंसर है इसका लेजर प्रिंटर। लेजर प्रिंटर जो है उसका उपयोग किया जाता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग में, क्योंकि इसमें अच्छी क्वालिटी में चाहिए होता है, तो लेजर प्रिंटर का उपयोग किया जाता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए। चलिए अगला क्या है हम देखते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा प्रिंटर ग्राफिक्स या चित्र नहीं प्रिंट कर सकता? अगेन आपको प्रश्न में ध्यान देना है, यहाँ नहीं की बात की जा रही है, जो नहीं प्रिंट कर सकता वो बताना है। मतलब कि ये हुआ जो बाकी तीन है वो प्रिंट कर सकता है और एक है जो नहीं प्रिंट कर सकता ग्राफिक्स या चित्र। तो लेजर, इंकजेट, थर्मल, इनमें से कोई नहीं में से कौन सा सही आंसर है ये बताना है। तो इनमें से कोई नहीं ही इसका आंसर होगा, क्योंकि लेजर, इंकजेट, थर्मल इन तीनों में ग्राफिक्स या चित्र का प्रिंट होता है, हम सभी को पता है। चलिए अगला वीडियो देख लेते हैं। अगला वीडियो क्या है? अगला वीडियो है प्रिंट करने के तरीके के अनुसार प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है प्रिंटर से संबंधित। प्रिंट करने के तरीके, तरीके यहाँ पहले ही बोल दिया, प्रिंट करने के तरीके के अनुसार प्रिंटर को कई तरीके से बांटा जा सकता है। यहाँ पे प्रिंट करने के तरीके के आधार पर पूछा गया है कितने प्रकार के होते हैं। आपके ऑप्शंस हैं एक, दो, तीन, चार, और सही आंसर है आपका दो। प्रिंट करने के तरीके के आधार पर दो तरह से बांटा गया है। प्रिंट करने के तरीके के आधार पर प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर है, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका सही आंसर है दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है? शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। निम्न में से कौन से प्रिंटर में सामान्यतः हथौड़े का उपयोग किया जाता है? पहले ही बता दिया था। और यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिया गया है thermal, dot matrix printer, inkjet और इनमें से कोई नहीं। तो थर्मल में तो हैमर का, हथौड़े का उपयोग होता ही नहीं, इंकजेट में भी नहीं होता, वो डॉट मैट्रिक्स में होता है, है ना। जो टाइपराइटर आपने देखा होगा वो झटका देता है, उसमें कुछ लगे होते हैं, उसे ही यहाँ पे हथौड़ा कहा गया है, और वो झटका देता है, दबाव डालता है और वो छपते जाता है। ठीक है, और इस प्रकार से इसका आंसर हो गया डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, जिसे इम्पैक्ट प्रिंटर बोलते हैं, और बाकी थर्मल प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में आएंगे। तो हथौड़े का उपयोग किया जाता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में और डेजी व्हील प्रिंटर में। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न।
प्रिंटर की गति निम्न में से किससे नहीं मापी जा सकती? अगेन आपको ध्यान देना है, यहाँ पे क्या पूछा है, नहीं नहीं पूछा है तो आपको ध्यान देना है कि नहीं वाले ही बताना है। पीपीएम, एलपीएम, सीपीएस और इनमें से कोई नहीं। तो प्रिंटर की गति निम्न में से किससे नहीं मापी जा सकती, मतलब कि जो तीन ऑप्शंस हैं उसमें से एक ऐसा है जिससे नहीं मापी जा सकती और बाकी दो से मापी जा सकती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि पीपीएम, एलपीएम, सीपीएस सभी से प्रिंटर की गति मापी जाती है। याद रख लीजिए, पीपीएम, एलपीएम और सीपीएस इन सभी से प्रिंटर की गति मापी जाती है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो आज का वीडियो में आपको यही बताना था। चैनल को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे प्रोत्साहित करें या अपना विचार बताएं ताकि मैं वीडियो बनाने में और अच्छे से मेहनत कर सकूं, इसलिए शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।